Hello friends, welcome to UPSC Wallah Hindi. सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं NCERT का इंपॉर्टेंस क्या है एंड how to read. आखिर आपको NCERT पढ़नी क्यों है और कैसे पढ़नी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के बीच में एक NCERT को लेकर कंफ्यूजन जो है वह रहती है कि क्या इसको पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, और हाँ अगर पढ़ना है, इंपॉर्टेंट है तो कैसे पढ़ना है, क्या इसके नोट्स बनाने हैं, कब नोट्स बनाने हैं, कितने बार रिवीजन करना है, कौन कौन सी NCERTs पढ़नी है, UPSC के पीटी और मेंस के जो इंसाइट्स है वह उसको कैसे कवर कर पाओगे, कैसे इस चीज़ों को कोरिलेट कर पाओगे। तो इसी क्लास में हम आ, बात करेंगे इस वीडियो में NCERT को लेकर इन सभी बातों की कि क्या UPSC को हम विदाउट NCERT क्लियर कर सकते हैं, क्या NCERT बुक जो है इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्या कैसे नोट्स बनाएंगे, कैसे पढ़ना है, सभी NCERT के इंडेक्स थोड़े से देख लेंगे और कुछ पीवाईक्यूज मैं आपको बता दूंगी जिससे आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि हाँ NCERT से क्वेश्चन जो है वे सीधे सीधे आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ मैं इस तरह के जो प्रूफ्स है आपको बता दूंगी, आपको एक कॉन्फिडेंस इससे आ जाएगा। सबसे पहला जो एक आंसर होना चाहिए, एक क्वेश्चन है जिसका मैं आपको आंसर करती हूँ, can we clear UPSC without NCERT? तो यहाँ पर मैं आपसे कह सकती हूँ कि नहीं, है ना। ये आपके लिए Prelims के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है। इवन जब हम पीटी की बात करेंगे तो आप देखोगे लगभग थर्टी परसेंट के आसपास जो क्वेश्चंस है, है ना, वो यहाँ से आते हैं। थर्टी परसेंट के आसपास आप देखो थर्टी टू थर्टी फाइव। तो NCERT के एक रोल तो है ही, जैसे आप हिस्ट्री की बात कर लो, पॉलिटी की बात कर लो, ज्योग्राफी की बात कर लो, तो आपको ये सारे जो क्वेश्चन है स्पेशली फॉर Prelims वो आपको NCERT में मिल जाते हैं, ठीक है। और अगर ऐसा बच्चा जो कि शुरू कर रहा है, ऐसा बच्चा जो कि शुरू कर रहा है अपनी स्टडी को, तो आपके जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं फ्रेंड, है ना, आपको कुछ नहीं पता ज्योग्राफी के बारे में, आपको आप इंजीनियर बैकग्राउंड के हैं, ठीक है, आपको हिस्ट्री के बारे में कुछ नहीं पता, तो एक जो बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपका डेवलप होता है वो बहुत ही सही तरीके से होता है। तो इसके कुछ इंपॉर्टेंट, जैसे कि फर्स्ट हम कह सकते हैं कि रिलायबल एंड ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है। अगर मान लो कोई इन्फॉर्मेशन गलत है कहीं, तो आप देखें कि UPSC जो NCERT का जो फैक्ट है, डेटा है, उसको कंसिडर करेगी। तो एक ऐसा सोर्स है जिस पर आप विश्वास कर सकते हैं, है ना, एक सोर्स ऐसा है जो कि कैसा है, विश्वसनीय है, आप विश्वास कर सकते हैं कि हाँ इसमें जो रिलायबल डेटा है, आपके जो टॉपिक्स है वह सही कवर हो रहे हैं, मिस इंफॉर्मेशन नहीं है। और दूसरी बात, एक सिंपल लैंग्वेज में होता है। एक ऐसा स्टूडेंट जिसने कभी हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी नहीं पढ़ा, इकोनॉमी नहीं पढ़ा, एक वंस you read NCERT, अगर आप एक बार इसको पढ़ते हैं, बहुत सरल भाषा में है, आपको बहुत आसानी से चीजें जो है वह समझ में आएंगी, ठीक है। देखो अगर हम कॉन्सेप्ट की बात करें तो शुरुआत में जो आप अपना कॉन्सेप्ट बिल्ड करोगे ना किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर, तब वो आपका कॉन्सेप्ट एक बन पाता है। और अगर आपको नोट्स मेकिंग करना है तो एक पॉइंट बाई मैनर में आप उस नोट्स को भी इससे बढ़िया तरीके से बना सकते हो, ठीक है। देन हम देखेंगे जीएस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो चाहे आपका हिस्ट्री हो, चाहे पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, इकोनॉमी हो, एनवायरनमेंट हो, कल्चर हो, तो यहाँ पर आपके कुछ इंसाइट्स जो अच्छे तरीके से डेवलप हो पाते हैं जीएस पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंगली, तो यहाँ पर बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर एक और how to read, पढ़ना आखिर कैसे है, तो शुरुआत में आपको फर्स्ट रीडिंग कैसे करनी है, क्या फर्स्ट रीडिंग के साथ साथ नोट्स बना लेने हैं, क्या सेकंड रीडिंग के साथ नोट्स बनाने, फर्स्ट रीडिंग के साथ अंडरलाइन करने बैठोगे तो सारी लाइंस अंडरलाइन कर लोगे, है ना। अभी पेज वाइट था, अब आपको ब्लू, ऑरेंज, ग्रीन जो भी आपके पास हाईलाइटर था, था सारा दिखेगा। तो आपको फर्स्ट रीडिंग जस्ट नॉर्मली करनी है कि आपने उसको फर्स्ट रीड आउट कर लिया, स्कैनिंग टाइप का कर लिया कि फाइव टॉपिक्स है, ठीक है। अब लेकिन आप देखोगे कि सिक्स सेवन एट के NCERT में इतने बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जो उस स्टैंडर्ड के बच्चों को समझाने के लिए वो आपके काम के नहीं होते। तो आपने वहां पर अंडरलाइन किया उन मेन पॉइंट्स को, जैसे कि कोई डेफिनेशन है, जैसे कि आप देखोगे हिस्ट्री में कोई टर्म्स है, पॉलिटी के डेफिनेशंस है, फेडरलिज्म के डेफिनेशन है, एंड हम कहें कि धर्मनिरपेक्षता के डेफिनेशंस है ना। तो इस तरह के पॉइंट्स आपने लिखे। तो सेकंड रीडिंग आप देख सकते हो कि हाँ आप अंडरलाइन करो, या फिर फर्स्ट में भी आप अगर आपको समझ है कि ये इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन है, अंडर उसको अंडरलाइन वगैरह कर लो, ठीक है। नोट्स मेकिंग जो है वह आप सेकंड और थर्ड में बनाओ। सेकंड क्योंकि देखो रिवीजन ऐसा तो है नहीं कि एक बार आपने पढ़ा सारी चीजें आपको याद हुई, रोबोटिक पर्सन तो हम सब है नहीं, हमारी अपनी लिमिटेशंस भी होती हैं कि हमें एक बार में नहीं समझ में आया, ठीक है भैया दूसरी बार पढ़ लो, दूसरी बार नहीं समझ में आया तीसरी बार पढ़ लो, और कोई सोल्यूशन तो है नहीं, बार बार करो, सीखो उसको, है ना। तो यहाँ पर देखो एक तरीका ये हो सकता है। और बच्चों में ज्यादातर एक जो प्रॉब्लम होती है कि भाई हम नहीं पढ़ रहे हैं, हमें समझ में नहीं आ रहा है, बाकी बच्चों से हम वीक हैं, वो ज्यादा अच्छे हैं। अच्छा कोई नहीं होता भाई, वो सीखते हैं उस चीज को, आपने नहीं किया उसने उस चीज को किया, कई बार किया है ना, एक बार फेल हुआ उसने कई बार सीखने की कोशिश की। तो जितनी कोशिश करोगे, वही बात है, जिद और जुनून में अगर आप सोचो कि वो कुछ मूवमेंट का हो सकता है, लेकिन अगर आपने सच में जिद पाली है कि आपको ये करना है, UPSC करनी है, तो फिर वो आपका एक लॉन्ग जर्नी है, आपको उसके लिए कमिटमेंट कमिटमेंट जो है वह आपको दिखाना होगा, है ना। तो आप यहाँ पर क्या कीजिए, बार बार चीजों को सीखिए। सब बच्चों के लिए एक जैसा नहीं हो सकता, हो सकता है कोई स्टूडेंट फर्स्ट लाइफ फर्स्ट रीडिंग में ही उसको अंडरलाइन करते हुए नोट्स बनाता जाए, बट जब आप ब्रीफ कर लेते हो उसको एक बार में, दो बार में, है ना, तब आपको चीजें आसान लगती हैं। फिर आपको देखो रिविजन तो आपको करना ही करना है, बिना रिविजन कितना बड़ा सिलेबस है, एक छोर से जाओगे दूसरे छोर तक आधा खा जाओगे, आधा भूल जाओगे, क्या फायदा है ऐसे करने का। तो बार बार लौट के आओ उस चीज पर जो पढ़ चुके हो, रिवीजन करो, बार बार पॉलिटी पढ़ लिए, हिस्ट्री शुरू कर रहे हो, रिवीजन करो। आओ कुछ इंडेक्स दिखाते हो। जैसे कि हम पॉलिटी के इंडेक्स की बात करें, कुछ बच्चों को लगता है एक और क्वेश्चन, क्या मैम केवल इलेवन ट्वेल्थ की पढ़ ले? अगर इतने होशियार हो कि बेसिक कॉन्सेप्ट से सेक्रीफाइस कर सकते हो तो पढ़ लो, अदरवाइज काफी सारे कॉन्सेप्ट ऐसे हो जो आपको देखो कभी कभी चीजें आपको छोटी लगती है। UPSC ने सीधा पूछा कि भाई कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का मतलब क्या है, संवैधानिक सरकार का, आपने लक्ष्मीकांत पढ़ी आपको नहीं पता, आपने स्टैंडर्ड बुक पढ़ी नहीं पढ़ा, नहीं पता, आगे आपने जो बुक पढ़ा उसमें बेसिक कॉन्सेप्ट नहीं था, बेसिक कॉन्सेप्ट यहाँ था, और इसको पढ़ने में ज्यादा समय नहीं लगता, सिक्स सेवन एट अगर ज्यादा डेडिकेशन से पढ़ोगे दो दिन लगेगा रीडिंग करने में। तब ऐसे में क्यों भाई जोखिम लेना, तो चीजों को सीरियल से कर लो ना। तो मैं तो यही कहूंगी कि at least polity, at least history, एट is geography, है ना। ये कॉन्सेप्ट ऐसे हैं कि आप इसको शुरुआत से पढ़ लीजिए, ठीक है, बहुत टाइम नहीं लगता, तो इसका रिस्क मत लो। देखो अगर हम पॉलिटी की बात करेंगे तो सामाजिक व राजनीतिक जीवन वन टू थ्री, ये आपका सिक्स सेवन एट का पॉलिटी है। नाइन टेन लोकतांत्रिक राजनीति वन एंड टू, राजनीतिक सिद्धांत और संविधान भारत का ग्यारह और बारह में है विश्व की राजनीति और स्वतंत्र के स्वतंत्रता के बाद भारत की राजनीति, ठीक है। ये आपका पॉलिटी के NCERT के इंडेक्स है। आगे देखो ये सारे आपके कवर पेज है, फ्री में भी अवेलेबल है। आप NCERT जो आप ऑफिशियल साइट है वहां पर देख लेना, फ्री में सारी चीजें आपको अवेलेबल मिल जाएंगी और आपकी पीडीएफ्स मिल जाएंगी। देखो पॉलिटी का एक क्वेश्चन जो कि 2021 में पूछा गया था, 2021 में CSE 2021 में एक क्वेश्चन पूछा था जिसमें कि पूछा गया था कि कौन से एक बेस्ट फॉलोइंग फैक्टर्स है कॉन्स्टिट्यूशन का, बेस्ट सेफगार्ड है लिबरल डेमोक्रेसी के लिए, है ना। अगर हम अगर हम एक उदारवाद, एक लोकतंत्र की बात करें तो बेस्ट सेफगार्ड जो है वह क्या हो सकता है, एक कमिटेड जुडिशरी, एक सेंट्रलाइज पावर, इलेक्टेड गवर्नमेंट या सेपरेशन ऑफ पावर, ठीक है। तो आप देखेंगे कि क्लास इलेवन का कॉन्स्टिट्यूशन नेटवर्क पढ़ लेना और chapter number six page number one twenty seven, इस तरह के क्वेश्चन आपको डायरेक्ट जो है वह वहां से मिल जाते हैं, ठीक है। चलो आगे देखो, अब देखो यहाँ पर आप स्ट्रक्चर जो कोर्ट है, स्ट्रक्चर ऑफ the court है, इसमें आप देख लेंगे बच्चों की सारी चीजें जो है वह लिखी हुई है, ठीक है। चलो इंग्लिश में क्वेश्चन रखे इसलिए ये नहीं दिखाती हूँ। बाकी C S C twenty twenty one में क्वेश्चन पूछा था कि स्टेट टर्म जो है, राज्य शब्द जो है, इसका मतलब क्या है, है ना, तो ये भी आपको मिल जाएगा। क्लास अगर हम एट की NCERT देखेंगे social and political part three, उसमें भी चैप्टर नंबर वन और पेज नंबर थर्टीन में ये दिख जाएगा कि स्टेट का मतलब क्या है, ठीक है। चलो आगे देखो, एक क्वेश्चन और मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह के क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे कि मूल अधिकारों के किस संवर्ग में अस्पृश्यता के रूप में जो विभेदन है वह शामिल है, UPSC 2020 में पूछा गया अधिकार था, है ना। इस तरह के क्वेश्चंस, इन सबको सॉल्व नहीं करा रही हूँ, इन सबको पीवाईक्यू के अंदर सॉल्व कराया है। तो जिन बच्चों को जानना है कि और कौन से क्वेश्चन आए, सो पीवाईक्यू जो सीरीज है वह आपके लिए अवेलेबल है। थ्री पार्ट्स आपको मिल जाएंगे बेसिकली इसके पॉलिटी के, एनवायरमेंट के एंड ज्योग्राफी के, ठीक है, उसको आप देख लेना। चलो साथ ही देखो, अब मैं थोड़ी सी बात आपसे हिस्ट्री की करती हूँ। हिस्ट्री में सबसे मोस्ट जो इम्पोर्टेंट आपके सामने एक डिलेमा होता है कि क्या आपको ओल्ड NCERT करनी है, न्यू NCERT करनी है। ओल्ड NCERT डिस्क्रिप्टिव ज़्यादा है, अगर मेंस के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हो, पढ़ चुके हो, चीज़ों को समझ आती, थोड़ी सी टफ भी है, है ना। जैसे कि आप विपिन चंद्रा पढ़ोगे, आधुनिक भारत, ठीक है, प्राचीन भारत पढ़ोगे, ये ये वाला जो आपका ओल्ड NCERT डिस्क्रिप्टिव ज़्यादा है। न्यू NCERT सरल भाषा में है, बहुत टुकड़ों में तोड़ के इसको आसान भाषा में किया गया है, तो यहाँ आपको जोर कम आता है। तो चाहो, ठीक है, अगर चाहो तो दोनों पढ़ सकते हो, चाहो तो कोशिश कर लो। देखो वैसे समय ज्यादा लगता नहीं है टेक्निकली, जितना हम सोचने में समय लगाते हैं ना, ये करें ना करें, उससे ज्यादा अच्छा है आप दोनों को रख लो, देख लो, उसका कंपैरिजन कर लो। क्योंकि आप न्यू NCERT में देखोगे तो जो कॉन्सेप्ट है, जो इसका सब्जेक्ट और चीज़ें हैं, टॉपिक है, वो कम है, कम दिया हुआ है, है ना। और यहाँ पर आप देखोगे कि वही चीज़ें इसमें बहुत डिस्क्रिप्टिव तरीके से ज़्यादा दी गई हैं, तो इसको समझना थोड़ा सा टफ है। जो बच्चे ये चाहते हैं कि केवल ओल्ड NCERT पढ़ लें तो ठीक है, ये भी सफिशिएंट हो जाता है, सारी चीज़ें अवेलेबल है, ठीक है। बस नई NCERT को नए तरीके से लिखा गया है और आपके पास शायद शुरुआत में ही UPSC Wallah hindi में आप अगर स्टार्टिंग देखेंगे बच्चों तो स्टार्टिंग में ही आपको ये जो वीडियोज है वन शॉट में दी गई थी, ठीक है, तो आप देख सकते हो उसमें। तो ये आपका हिस्ट्री के वीडियोज हैं। चलो आगे देखो, मैं एक क्वेश्चन दिखाती हूँ। कोई भी व्यक्ति जो अपने संप्रदाय को महिमा मंडित करने की दृष्टि से अपने धार्मिक संप्रदाय की प्रशंसा करेगा या अपने संप्रदाय के प्रति भक्ति के कारण अन्य की निंदा करेगा या संप्रदाय को गंभीर रूप से हानि पहुंचाता है। ये एक स्क्रीनशॉट है जो आपकी NCERT का है और ये क्वेश्चन UPSC ने पूछा हुआ था, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन पूछा कि ये वाला जो संदेश है किस शासक के द्वारा दिया गया था अपने अभिलेख में, आंसर इसका अशोक है ना। देख लेना आप क्लास सिक्स की NCERT में देख लेना। देखो हिस्ट्री की क्लास सिक्स की NCERT, अपनी प्रजा के लिए अशोक का संदेश वहीं से शुरू हुआ है। अपने धर्म की प्रशंसा करना, बस उसमें धर्म लिखा हुआ है, अपने धर्म की प्रशंसा करना, ठीक है, और धर्म दूसरे की निंदा करना, दोनों ही बातें गलत है, ठीक है। अब देखो अगर हम योगा वशिष्ठ की बात करें, UPSC 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था, Yoga Vasishtha was translated into Persian by Nizamuddin Panipati, किसके समय काल में किया था? अकबर, हुमायूं, शाहजहां, औरंगजेब। 2022 का क्वेश्चन है। आप देखोगे चैप्टर फोर है जो सोशल साइंस का, उसमें आपको ये मिल जाता है अकबर, ठीक है, जहांगीर अकबर सन, इसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है। और यहाँ पर ये जर्जनामा पर्शियन ट्रांसलेशन लिखा हुआ है महाभारत का, इसके समय में किया गया। तो ये सारी बातें बच्चों आपको डायरेक्ट मिल जाती है। अब देखो अगर हम पांडुलिपियों की बात करें तो ये क्वेश्चन भी सीधा सीधा आपका NCERT, बहुत सारे क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन। जैन बौद्ध की तो बात ही मत करो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आप देखेंगे कि हर साल आते इसके इंपॉर्टेंस के बारे में तो भाई कोई ऐसा कोई भी नहीं हो सकता जो कि प्रश्न चिन्ह लगा दे। जैन और बौद्ध धर्म के बारे में हमेशा क्वेश्चन आपको मिल जाता है, चाहे गांधी इरविन समझौता हो, ठीक है। अब हम आते हैं थोड़ा सा ज्योग्राफी को लेकर। ज्योग्राफी की इंपॉर्टेंट NCERTs की बात करें तो जैसे अगर आपको क्लास इलेवन ट्वेल्थ की पढ़नी है तो भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत है और भौतिक पर्यावरण, पहले इसको पढ़ना फिर इसको पढ़ लो, ठीक है। सेल्फ स्टडी कर लो, पूरा अपना जो चार्ट है वह प्रिपेयर कर लो, आज मुझे ये NCERT करनी है, आज वो NCERT करनी है। शुरुआत में हो सकता है कि आपने जिस जोश जुनून के साथ शुरू किया था आप उसको आगे कर ना पाए। कभी कभी हम कोई बात नहीं डिमोटिवेट भी हो रहे होते हैं, नेगेटिव भी हो रहे होते हैं, हम परेशान फिर, लेकिन फिर भी हमें अपना काम करना है, रुकना नहीं है। अगर आपको लगे कि आपने हिस्ट्री कर ली है, पॉलिटी कर ली है, अब ज्योग्राफी नहीं करना है, भाई फिर करो, कोशिश करो फिर से, है ना, ज्योग्राफी भी करनी है। तो यहाँ पर दो NCERT ये हो गई, ये आपकी तुलनात्मक रूप से बहुत सरल भाषा में लिखी है, जनरल से इसमें टॉपिक्स है, भारत के लोग, अर्थव्यवस्था, मानव भूगोल, मूल सिद्धांत, ठीक है, ये ज्योग्राफी की NCERT हो गई।
तो यहाँ पर इस तरीके से आपको ये पढ़ लेना है। आप देखो कि ज्योग्राफी में UPSC 2016, चाहे 16 की बात करो, 17 की बात करो, 18, 19, 22 की बात करो, आप देखेंगे रिवर सिस्टम, ड्रेनेज सिस्टम से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ पर ट्रिब्यूटरीज जो सहायक नदी है वो ज़्यादा पूछी जाती है। इस तरह के आपको सीधा ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र में मिल जाएगा कि चाहे दिहांग हो, धनसरी हो, सुबनसिरी हो, कामेंग, ये सब इसमें शामिल है। क्वेश्चन वही पूछा था, दिबांग, कामेंग, लोहित, ये सभी नदियां ब्रह्मपुत्र की ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है। ज्योग्राफी के जो मैप्स है वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ज्योग्राफी हिस्ट्री के मैप को देख लेना, हिस्ट्री में भी मैप दिए हुए हैं, ठीक है। चलिए, अच्छा एक और डायमेंशन जो मैं आपको बता देती हूँ कि आपको करना क्या है कि आपको नोट्स भी बनाने हैं। आप कोशिश करो कि जो नोट्स है वो आप फ्लो चार्ट से बना लो। आपको मैपिंग भी जो है वह देखनी चाहिए। मैपिंग के साथ साथ आपका होना चाहिए कि अगर उससे क्वेश्चन फॉर्म होता है उस टॉपिक से पर्टिकुलर तो कैसे फॉर्म होगा, आपको पीवाईक्यूज क्या उससे सॉल्व हो रहे हैं, नहीं सॉल्व हो रहे हैं। अगर आपसे सॉल्व नहीं हो रहे हैं तब आपका पढ़ने का जो तरीका है वो सही नहीं है, उसको चेंज करो, उसको चेंज करो। जहां से क्वेश्चन वो चेंज कैसे होगा, वो UPSC के पीवाईक्यूज देखोगे, फिर से एक बार टॉपिक को देखोगे, डिमांड देखोगे कि क्वेश्चन पूछा क्या जाता है। कभी कभी होता यह है कि जब हम शुरुआत में पढ़ रहे होते हैं हमें समझ ही नहीं आता इंपॉर्टेंट क्या है, तो वो इंपॉर्टेंट समझ पे जब तक आता है तब तक थोड़ी सी देर हो जाती है। अगर कोशिश तो ज़्यादा कर लोगे, फिर ज़्यादा हो जाओगे तो जल्दी सीख जाओगे, है ना। तो यहाँ पर पीवाईक्यूज देखो, फिर आपको आंसर राइटिंग प्रैक्टिस, और ये सारी चीज़ें आपको UPSC सॉरी ये जो NCERT है वह सिखाता है, ठीक है। आपको सारी चीज़ें जो है वह NCERT सिखा देता है शुरू शुरू में। तो चाहे मैप्स हो बच्चों, ज्योग्राफी के, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, ठीक है। अब जैसे कि मैं एक भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत की बात करूं, इसमें पृथ्वी, भू आकृतियां, ठीक है, जलवायु, जल एंड पृथ्वी पर जीवन, शायद ही कोई ऐसा साल हो जहां पर इससे क्वेश्चन ना आया हुआ। एक ना एक पॉइंट अगर आएगा तो यहाँ से ही जो क्वेश्चन है वह पूछा जाता है, ठीक है। इसके अलावा देखो थोड़ी सी बात पॉलिटी हो गया, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, थोड़ी सी बात मैं आपसे करती हूँ इकोनॉमी के बारे में। इकोनॉमी में आपने माइक्रो समष्टि व्यष्टि है ना, माइक्रो मैक्रो जो आपकी इकोनॉमिक्स है वहां पर आप देखोगे कि सिक्स सेवन से नहीं मिलता, नाइन से ही शुरू होता है इकोनॉमी, है ना। Nine ten eleven twelve four NCERT, उसमें ज्यादा कॉन्सेप्ट है नहीं। बस वो जो आपके काम आती है कि आपको उसमें जो बेसिक कॉन्सेप्ट है ना, उसमें जो बेसिक बातें हैं कि भाई अर्थशास्त्र क्या है, है ना, खुली और बंद अर्थव्यवस्था क्या है, अर्थव्यवस्था के प्रकार क्या है, जीडीपी क्या है, जीवीए क्या है, इन दोनों में अंतर क्या है, बजट क्या है, ये सारी चीजें आपको उसमें, राष्ट्रीय आय क्या है, बैंकिंग प्रणाली क्या है, व्यवस्था क्या है, ये सारी चीजें आपको उससे देखने सीखने को मिलती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बाकी तो आप देखते हो कि इकोनॉमी में ज्यादातर करंट अफेयर का टच है एंड बाकी सारी चीजें, वो चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन आप देखोगे कि जैसे कि आपकी जो क्लास नाइन की है, इलेवन की है, India economic Indian economic development, आप देखेंगे भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास 1950 के बाद से कैसे हुआ, हमने कौन-कौन सी योजनाएं अपनाई, क्या अपनाया, पहले योजना आयोग ने किस तरह से जो फाइव ईयर प्लान्स अपनाए थे, वो सारी बातें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। तो ये सारी चीजें अगर आप पढ़ लोगे, माइक्रो मैक्रो पढ़ लो, आपको चीजें समझ आ जाएगी। हाँ, कोशिश ये कर लो कि भाई एक और important NCERT and introduction to an Indian part. अब अगर हम कला की बात करें तो यहाँ पर जो आपका आर्ट एंड कल्चर है, कला व संस्कृति है, उसके लिए क्लास इलेवन की फाइन आर्ट की NCERT बहुत फाइन है, इसको पढ़ लेना, इसमें सारी चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट मिल जाएंगी, ठीक है। रॉक पेंटिंग्स क्या है, इंडस वैली में किस तरह के आर्ट्स थे, क्या कलाएं मौर्यन काल में थी, मौर्य काल के बाद किस तरह की कला का विकास हुआ, ये कुछ ऐसी NCERT हैं। अगर जो बच्चे भी सीरियस हैं और अपना बेसिक स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं, जो जो NCERT बताई हैं, जाओ उसको लेकर आओ और एक एक को पढ़ना शुरू, सिर्फ लेकर नहीं आना है, पढ़ना शुरू करो, या फिर ऐसे कर लो कि ठीक है एक एक सब्जेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों आप पढ़ सकते हैं। चलिए बाकी देखो बायोलॉजी की बता दूं तो बायोलॉजी में जो आपका आप देखोगे क्लास ट्वेल्व की जो NCERT उसमें कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जैसे कि हम रिप्रोडक्शन की बात कर ले, जेनेटिक्स इवोल्यूशंस देख ले, ह्यूमन वेलफेयर देख ले, बायोटेक देख ले, इकोलॉजी देख ले। यहाँ पर ये देखो, ये इकोलॉजी में यहाँ पर आपसे आपके जो क्वेश्चंस हैं यहाँ पर एनवायरनमेंट से ज़्यादा आते हैं, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना इंपॉर्टेंट है। जो बच्चे सोचते हैं कि भाई सोशलॉजी जो है इसका, जैसे आप मेंस की बात करेंगे तो इंडियन सोसाइटी, सोशल जस्टिस, इन सबके ये सब टॉपिक्स आपको पढ़ने पड़ते हैं। तो आप जब सोशल चेंज एंड डेवलपमेंट की बात करोगे, इंडियन सोसाइटी, ये बुक वैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ना, इंडियन सोसाइटी, तो आप इसमें देख लें कि इंडियन अगर हम सोसाइटी की बात करें कि ये क्या है, डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर क्या है, सोशल इंस्टीट्यूशंस, मार्केट है ना, पैटर्न क्या है सोशल इनइक्वालिटी का, तो ये सारी चीज़ें हैं। तो इस तरीके से आपको ये इंपॉर्टेंट जो NCERT है वह करनी है, ठीक है। नोट्स कैसे बनाने हैं, कब बनाने हैं, क्यों बनाने हैं, ये सारी बातें <clears throat> और कैसे पढ़ा जाता है, कैसे इसके क्या पॉइंट्स हो सकते हैं, इस सब के लिए आपको यूपीएससी वाला, UPSC wallah hindi medium and UPSC वाला फाउंडेशन पर बहुत सारी जो क्लासेस हैं वह अवेलेबल है बुनियाद बैच के अंदर, वहाँ से जाकर आप चीज़ों को और अच्छे से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और जिन बच्चों को इंटरेस्ट ये हो सकता है पहले कुछ स्टूडेंट ऐसे हो ही सकते हैं, मैं ऐसा सोचती हूँ कि जो शायद पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, पहली बार NCERT और इसके इंपॉर्टेंस से परिचित हो रहे हैं, भले वो बच्चा पाँच हो, ठीक है, भले फाइव स्टूडेंट्स ऐसे हों, तो आप सभी यूपीएससी वाला फाउंडेशन बैच पर जुड़ सकते हैं। हाँ, बस एक प्रॉब्लम आपको हो सकती है कि अगर आप प्योर हिंदी मीडियम समझ रहे हैं तो वहाँ पर थोड़ा सा इंग्लिश का यूज़ होता है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, है ना। तो कोशिश करना कि इंग्लिश के इंग्लिश भी साथ साथ सीख जाओगे। चलिए, तो हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में इस तरह की वीडियोस, और आप क्या चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि कमेंट ही एक ऐसा माध्यम हो सकते हैं जिससे ऑनलाइन क्लासेस में हम आपसे एक इंटरेक्शन कर सकते हैं, आपकी बातें हम तक पहुंच सकती है। तो NCERTs और इसके बारे में और भी कैसे UPSC में पीटी मेन से करने हैं, कैसे इसको ऐड करना है, कैसे नोट्स बनाने हैं, वो सारे मैंने क्लासेस में भी बनवाए हैं। तो बुनियाद बैच अभी यूपीएससी वाला फाउंडेशन जो आपका बैच है, फाउंडेशन न्यू चैनल, वहाँ पर आपकी जो क्लासेस है वह चल रही है ज्योग्राफी की, वहाँ पर आप जुड़ सकते हैं। चलिए बच्चों, so thank you, thank you so much, मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्लास में।